हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास एट्थ के हिस्ट्री सब्जेक्ट के most important question chapter number eight का महिलाओं की स्थिति में सुधार। आप लोग को बता दें कि हम अपने चैनल पर क्लास एट्थ के jcert के मैथ और साइंस का चैप्टर वाइज से एमसीक्यू करवाए हैं, जाकर प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। आज हम आठवां चैप्टर का एमसीक्यू करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। इससे पहले आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए पहला क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। पहला क्वेश्चन में कहा गया है कि हिंदू विधवा पूर्व विवाह का कानून कब पारित हुआ, है ना। ये पहला क्वेश्चन है कि हिंदू विधवा पूर्ण विवाह कानून कब पारित हुआ। आपके पास चार गो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन अठारह सौ सैंतालीस, दूसरा ऑप्शन है अठारह सौ सत्तावन, तीसरा ऑप्शन है अठारह सौ छप्पन, चौथा ऑप्शन है अठारह सौ पैंसठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन नंबर, ऑप्शन नंबर तीन मतलब हो जाएगा अठारह सौ छप्पन। तो जो अठारह सौ छप्पन में हिंदू विधवा पूर्ण विवाह कानून पारित हुआ था। अब चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन में कहा गया दूसरा नंबर में कि सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया। तो पूर्ण प्रतिबंध मतलब पूरी तरह से प्रतिबंध सती प्रथा पर कौन लगाया। आपके पास चार गो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है लॉर्ड हेस्टिंग्स, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड विलियम बेंटिंक, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया था। अब चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्थापना की। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने कौन चीज़ की स्थापना किया था? आप ऑप्शन देखिए, पहला प्रार्थना समाज की, दूसरा ऑप्शन दिया है आर्य समाज की, तीसरा ऑप्शन दिया ब्रह्मा समाज की, चौथा ऑप्शन दिया इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। यानी आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप याद रखिएगा, है ना। तो चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन में कहा गया है कि सती प्रथा को दूर करने का श्रेय किन्हें मिला। मतलब सती प्रथा को दूर करने का श्रेय किन्हें मिला। आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड विलियम बेंटिंक, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड माउंटबेटन। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को दूर करने का श्रेय किया जाए। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा नंबर। इसमें कहा है कि किस भारतीय समाज सुधारक के प्रयास से सती प्रथा का अंत किया गया। मतलब कौन से भारतीय समाज सुधारक थे जिससे कि हम लोग का सती प्रथा अंत हो चुका। आपके पास चार गो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद, दूसरा ऑप्शन है दयानंद सरस्वती, तीसरा ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, चौथा ऑप्शन है ज्योतिबा फुलो फुले। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका राजा राम मोहन राय के द्वारा ही भारतीय समाज सुधारक के प्रयास से ही क्या हुआ, सती प्रथा का अंत किया गया। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
तो अगला प्रश्न देख सकते हैं, क्या सती प्रथा पर पहला प्रतिबंध किस राजा ने लगवाया था? तो प्रतिबंध जो था सती प्रथा पर सबसे पहला प्रतिबंध किसने लगाया था? आपके पास चार गो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है हर्षवर्धन, दूसरा ऑप्शन है जयचंद, तीसरा ऑप्शन है अशोक और चौथा ऑप्शन है पुलकेशिन द्वितीय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हर्षवर्धन। हर्षवर्धन ने सती प्रथा पर पहला प्रतिबंध लगाया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। इसमें कहा गया है कि सती प्रथा का प्रथम प्रमाण किस अभिलेख से मिलता है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है, ये भी आप याद रखिएगा कि प्रमाण जो है सती प्रथा का प्रथम प्रमाण किस अभिलेख से मिलता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला ऑप्शन आपके पास इलाहाबाद, दूसरा ऑप्शन है अहमदानगर, तीसरा ऑप्शन है रांची, चौथा ऑप्शन है एरन। तो एरन अभिलेख से क्या हुआ था, सती प्रथा का प्रथम प्रमाण मिला था। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि स्त्री शिक्षा के लिए कलकत्ता के तरुण स्त्री सभा की स्थापना कब हुई? मतलब कलकत्ता में जो था तरुण स्त्री की सभा, मतलब ये कब हुआ था? आपके पास चार गो ऑप्शन है, सत्रह सौ पचासी, अठारह सौ इक्कीस, उन्नीस सौ, अठारह सौ उन्नीस या अठारह सौ छः को। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, अठारह सौ उन्नीस को हुआ था तरुण स्त्री सभा की स्थापना। कहाँ? स्त्री शिक्षा के लिए कलकत्ता में हुआ था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो नौवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भोपाल की बेगमों ने लड़कियों की शिक्षा के लिए विद्यालय कहाँ खोली थी? तो भोपाल, भोपाल के बेगमों ने लड़कियों की शिक्षा के लिए यहाँ विद्यालय कहाँ खोला गया था? ऑप्शन है अलीगढ़ में, इलाहाबाद में, भोपाल में या बनारस में। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, अलीगढ़ में खोला था। भोपाल के बेगमों ने लड़कियों की शिक्षा के लिए विद्यालय कहाँ खोला था? अलीगढ़ में खोला था। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दसवां नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, कहा है कि स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक किसने लिखी? आपके पास चार गो ऑप्शन है, महादेवी वर्मा ने लिखी या राजसुंदरी देवी ने लिखी या ताराबाई शिंदे ने लिखी या प्रभावती ने लिखी। तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ताराबाई शिंदे ने। ताराबाई शिंदे ने स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक, पुस्तक को लिखी थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि किसने दिए की रोशनी में पढ़ना लिखना सीखा? तो आपके पास चार गो ऑप्शन है कि रास बिहारी देवी, महादेवी वर्मा ने या राज सुंदरी देवी, चौथा ऑप्शन है राम सुंदरी देवी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज सुंदरी देवी ने दिए की रोशनी में पढ़ना लिखना सीखा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा, है ना, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पहली बार दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली महिला कौन थी? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली पहली महिला, आपके पास ऑप्शन है इंदिरा गांधी, दूसरा ऑप्शन है रजिया सुल्तान, तीसरा ऑप्शन है महारानी एलिजाबेथ, तो चौथा ऑप्शन है रानी लक्ष्मीबाई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो नंबर, यानी रजिया सुल्तान जो थी दिल्ली की सुल्तान दिल्ली की सुल्तान बनी थी पहली महिला। ऑप्शन नंबर आपका दो नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि किसके प्रयासों ने से अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में देसी बाल विवाह अधिनियम पारित हुआ, है ना। तो किसके प्रयास से बाल विवाह अधिनियम पारित हुआ? ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, दूसरा ऑप्शन है बंकिम चंद्र चटर्जी, तीसरा ऑप्शन है केशव चंद्र सेन, चौथा ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद। तो आपका सही आंसर हो जाएगा केशव चंद्र सेन के प्रयास से अठारह सौ बहत्तर में बाल विवाह अधिनियम पारित हुआ। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कहा है कि विधवा पुनर्विवाह कानून किसने लागू किया? विधवा पुनर्विवाह मतलब इसका मतलब ये हुआ कि आप विधवा महिला भी अब पुनर्विवाह मतलब फिर से विवाह कर सकते हैं। क्यों? मान के चलिए किसी का यदि शादी हुआ और उसका पति एक दो महीना बाद मर गया, है कि नहीं, तो अब यह तो कुंवारी थोड़े नहीं रहेगी, या क्या हुआ, इसको आप विधवा पुनर्विवाह मतलब फिर से विवाह कर सकता है। तो यह कानून लागू कब हुआ, है ना, यानी किसने किया? आपके पास चार गो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने विधवा पुनर्विवाह कानून को लागू किया था, है ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि बेगम रुकैया सखावत हुसैन ने मुस्लिम लड़कियों के लिए कहाँ कहाँ विद्यालय खोले? सखावत हुसैन ने मुस्लिम लड़कियों के लिए कहाँ कहाँ स्कूल खोले? पहला ऑप्शन है कलकत्ता और पटना में, दूसरा ऑप्शन है चेन्नई और रांची में, तीसरा ऑप्शन है मुंबई और पुणे, चौथा ऑप्शन है दिल्ली और लखनऊ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कलकत्ता और पटना में बेगम रुकैया सखावत हुसैन ने मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल खोला था। कहाँ कहाँ? कलकत्ता और पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि हरविलास शारदा के प्रयास से उन्नीस सौ उनतीस में ईस्वी में शारदा कानून बना। ये भी पूछ सकता है कि शारदा कानून कब बना? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में बना, है कि नहीं। किसके प्रयास से? हरविलास शारदा के। तो शारदा कानून किसके संबंधित है, मतलब किससे संबंधित है? आपके पास चार ऑप्शन है, लड़के लड़कियों की शादी के लिए न्यूनतम उम्र से, या सती प्रथा से, या विधवा विवाह से, या शराबबंदी से। तो शारदा कानून जो है आपका लड़के लड़कियों की शादी के लिए उम्र है। क्यों? क्योंकि इसमें लड़कियों का उम्र फिक्स किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में कि लड़कियों के लिए अठारह वर्ष कम से कम और लड़कों के लिए इक्कीस वर्ष होना चाहिए, है ना। तो ये था लड़कों और लड़कियों के न्यूनतम उम्र के लिए। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और क्वेश्चन है दोस्तों, कहा कि ओरु जाति, ओरु मतई, ओरु देवई मनुष्यान यानी मानव की एक जाति, एक धर्म, एक ईश्वर, है ना। मानव की एक जाति, एक धर्म और एक ईश्वर, किसका कथन है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो आपके पास ऑप्शन है नारायण गुरु, दूसरा ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, तीसरा ऑप्शन है बी आर अंबेडकर, चौथा ऑप्शन है राजा राम मोहन राय। तो ये किसका कथन है कि एक जाति, एक धर्म, एक ईश्वर, ये कथन किसका है? नारायण गुरु का। ऑप्शन नंबर एक फर्स्ट आंसर आपका सही आंसर हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से देखें इस वीडियो में हम लोग मोस्ट सत्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं यहाँ से।
उम्मीद करते हैं कि ये सत्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको एग्जाम में हेल्पफुल साबित होगा। तो इस वीडियो को आप एक लाइक नहीं किए तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।